हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-04 भारत में राजनीतिक संरचनाएं, उसका हम सेवन यूनिट पढ़ने जा रहे हैं। यूनिट सेवन के अंदर में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, कितने चैप्टर हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, उन क्वेश्चंस का पूछे जाने का पैटर्न किस तरह का है और उनका आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, इसके बारे में हम शॉर्ट वीडियो की मदद से डिस्कस करने वाले हैं। चलिए हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यूनिट सेवन का जो हमारा टॉपिक है औपनिवेशिकरण है। एक ऐसा दौर जहां पर भारत क्या है, ब्रिटिश सरकार का गुलाम है, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटिश सरकार का गुलाम है, ठीक है, ये मानकर चलिए। तो सबसे पहला जो हमारा चैप्टर आता है कि ब्रिटिश राज की विचारधाराएं। अब सपोज करो कि ब्रिटिश राज्य व्यवस्था लागू है भारत के ऊपर में, भारत गुलामी का पूरा चल रहा है, गुलामी का दौर चल रहा है, तो वहाँ पे अलग-अलग लोग होते हैं, सबकी अपनी अपनी विचारधाराएं होती हैं, ठीक है, कि जैसे मार्क्सवादी, उदारवादी, ठीक है, पूंजीवादी, तो इस तरह के सभी के अपनी अपनी विचारधाराएं हैं। तो कोई विचारधारा किसी के पक्ष में होता है, किसी के विपक्ष में होता है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन बनकर आता है अलग-अलग विचारधाराओं के आधार पर कि इस विचारधारा, डैश विचारधारा के हिसाब से ब्रिटिश राज्य व्यवस्था को बताइए, ठीक है, ये क्वेश्चन बनकर आता है। कौन-कौन से विचारधारा के हिसाब से क्वेश्चन बनकर आता है उसके बारे में हम बात करें तो मेनली यहाँ पर चार तरह के विचारधाराओं के बारे में डिस्कस किया गया है। कौन-कौन से? सबसे पहले आता है प्राच्यवादी विचारधारा, ठीक है, प्राच्यवादी विचारधारा। इसके अंदर में क्या होता है कि ब्रिटिश राज्य को केंद्र मानकर लिखा गया, ठीक है, जहां पर ब्रिटिश राज्य का ऑलमोस्ट बड़ाई की गई, ठीक है, सिर्फ अच्छी चीज़ें बताई गई कि इस तरह से चीज़ें हैं और केंद्र मानकर बताया गया, लिखा गया भारत के नज़रिए से, ठीक है, भारत के नज़रिए से तो लिखा गया पर भारत के बारे में कुछ नहीं बताया गया। वहाँ पे मेन जो केंद्र था, focus on the point that will be British Raj, ठीक है, आप ये कह सकते हो कि वहाँ पे जो भी पॉइंट्स लिखा जा रहा था ना, सभी का जो कोई ना कहीं जो था वो मेन फोकस किस पे था, तो ब्रिटिश राज्य पे था। तो ये चीज़ें यहाँ पे दिखती है प्राच्यवादी विचारधारा के अंदर में, केंद्र मानकर ब्रिटिश राज्य को लिखा गया। दूसरा जो यहाँ पर विचारधारा आती है वो आती है प्रत्यक्षवाद का विचारधारा, ठीक है, प्रत्यक्षवाद का विचारधारा। प्रत्यक्ष क्या था, वो कहते हैं कि भाई मैं जब तक कोई चीज़ मेरे सामने नहीं होगा, मैं फील नहीं करूंगा, मैं देखूंगा नहीं, मुझे खुद एक्सपीरियंस नहीं होगा, on the basis of experience, ठीक है, इस चीज़ को माना गया। जो ब्रिटिश राज्य व्यवस्था है उसको देखा इतिहासकारों ने किस तरह का क्या है, तो एक्सपीरियंस के बेसिस पे लिखा गया। साथ साथ के साथ साथ में इनके लिखने का जो तरीका था इतिहास को, वो वैज्ञानिक आधार था, ठीक है। इतिहास के अंदर में क्रांति के तौर पे प्राच्यवादी को माना गया, ठीक है, तो यहाँ पे प्राच्यवादी का सॉरी प्रत्यक्षवाद को माना गया। तो प्रत्यक्षवाद क्या कहता है कि एक तो अपने एक्सपीरियंस को फॉलो करता है कि ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने ये देखा, किसी के सुनी सुनाई बातों पे मैं बिलीव नहीं करता, ठीक है, तो ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने देखा, उसके हिसाब से मैंने इसको लिखा, ठीक है, सिंपल सी बात ये हो गई। साथ साथ में इतिहास लेखन में इन्होंने क्रांति का कार्य किया और वैज्ञानिक आधार पर भी चीज़ें लिखी इन्होंने। इनका ये भी मानना रहा कि विज्ञान को, मतलब जो इतिहास को कई तरीके से कई जगह चीज़ें प्रभावित करती हैं, भले वो इतिहास से जुड़ी हो चाहे ना जुड़ी हो, फिर भी प्रभावित करती हैं, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अगला तीसरा जो टॉपिक आता है उपभोक्तावादी आता है। उपभोक्तावादी, उपभोक्तावादी क्या है?
उपभोक्तावादी विचारक किस प्रकार के थे, तो ये कहते हैं अत्यधिक व्यक्तियों का जब हम सुख के बारे में बात करते हैं ना, सुख की, की चिंता करते हैं कि कितने लोग खुश हैं, तो उसको हम उपभोक्तावादी विचारधारा के तौर पे देखते हैं। यहाँ पे भी वो उपभोक्तावादी विचारधारा को ब्रिटिश राज्य के हिसाब से फोकस किया गया, ठीक है, समझ में आता है। एक और लास्ट यहाँ पे आ जाता है आपका, ठीक है, जिसको हम हिंदी में अगर बात करें तो हिंदी में बड़ा अजीब सा नाम है, स्वच्छंदतावाद कहते हैं, स्वच्छंदतावाद, ठीक है, स्वच्छंदतावाद। इंग्लिश में अगर हम बात करें तो रोमांटिसिज्म के, के नाम से जाना जाता है, रोमांटिसिज्म, ठीक है, जिसके अंदर में कला, साहित्य तथा बौद्धिक क्षेत्र को विस्तार करते हुए उसके नज़रिए से प्रस्तुत किया गया ब्रिटिश राज को, ठीक है। कला, साहित्य, बौद्धिक क्षेत्र को जो भी था ना, इन सब चीज़ों को बेसिस मानकर वहाँ पे ब्रिटिश राज को प्रमोट किया गया। रीज़न क्या था, वो अपने हिसाब से बताते थे कि देखो यार, तुम ब्रिटिश राज आने से तुम्हारे यहाँ पे शिक्षा मिल रही है, तुम इंग्लिश सीख रहे हो, तुम नौकरी कर रहे हो, अच्छी लाइफ जी रहे हो, लिविंग स्टैंडर्ड तुम्हारा सुधर रहा है, तुम्हारे कुरीतियों को ये दूर कर रहे हैं, तो मतलब वो उस हिसाब से दिखाते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला चैप्टर में ये सारे चार टॉपिक आते हैं। इन चारों टॉपिक में से एक ना एक टॉपिक फंस जाता है और आ जाता है Exam के अंदर में, तो थोड़ा सा पढ़ लेगा जिस, जिसके बेसिस पे आप अच्छे नंबर ला सको, ठीक है। अगले चैप्टर की मैं बात करूँ तो चैप्टर नंबर 24 गतिविधियाँ। गतिविधियाँ क्या है, मतलब किस प्रकार की, तो अंग्रेजी सरकार के द्वारा किस किस तरह की चीज़ें की जा रही थी। जैसे देखो रेलवे का निर्माण करना, तो नॉर्मली लोगों को कहा गया कि भैया रेलवे मैं अपने लिए थोड़ा बना रहा हूँ, अब ब्रिटेन से थोड़ा मैं चलने के लिए आऊँगा इस पर, तो ये तो रेलवे आपके लिए बना रहा हूँ, आपकी भलाई का काम कर रहा हूँ। पर नॉर्मली जो भारतीय इतिहासकार थे उन्होंने ये बताया कि रेलवे का निर्माण धन निकासी के लिए मेन फोकस किया गया, एक जगह से दूसरी जगह सामान को ढोने के लिए किया गया, ठीक है। तो भारत से सामान को चोरी करके या ढोकर ब्रिटेन ले जाने के लिए किया गया। तो यहाँ पे गतिविधियों के अंदर में रेलवे, कार्य, न्यायपालिका, न्यायपालिका क्या, न्यायिक जो व्यवस्था बनाई गई, ठीक है, कि प्रणाली किस प्रकार से है, वहाँ पे उन्होंने खुद की अपने आचार संहिता बनाए, दंड कानून बनाया, ठीक है। तो गतिविधियों के अंदर में ये भी आ जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला जो यहाँ पे टॉपिक है संसाधन का, कि संसाधन क्या है, तो किस प्रकार से उन्होंने रिसोर्सों का यूज़ किया उसको लेकर बन जाता है। मतलब ये आगे के टॉपिक्स जो भी हैं वो कुछ खास है नहीं, ठीक है, जिसके अंदर में ये जो छब्बीसवां चैप्टर है जहाँ पे अंग्रेजी शिक्षा का आ जाता है। अब देखो ब्रिटिश सरकार अगर कोई किसी को नौकरी पर रखती है और वो डायरेक्ट इंग्लिश बोलने वाला बंदा चाहिए, अच्छा इंग्लिश बोल सके, तो वो अब ब्रिटेन से मंगाए तो उसको बहुत ज़्यादा पे करना पड़ेगा। तो उसके कारण से क्या किया, भारतीय समाज में शिक्षा का प्रचार प्रसार स्टार्ट किया, वहाँ के लोगों को ही अंग्रेजी सिखाई और अंग्रेजी शिक्षा का प्रगति हुई। यहाँ पे ये करके ये टॉपिक बनता है और यहाँ पे ख़त्म हो जाता है चैप्टर आपका। लास्ट वाला जो हैगा जनतांत्रिक राज्य व्यवस्था और स्थापना, ठीक है, जैसे ब्रिटिश साम्राज्य का अंत हुआ तो किस तरह से अलग अलग पाँच सौ पैंसठ राजवाड़े उभर कर आए, ठीक है, और उन सभी राजवाड़ों ने स्वतंत्रता की मांग करी, ठीक है, तो उसके आधार पर यहाँ वाले ये चैप्टर बनता है। ये यूनिट सेवन आपका यहाँ पे खत्म होता है दोस्तों। साथ साथ में MHI-04 भारत में राजनीतिक संरचनाएं, ठीक है, political structure in India, ये वाला चैप्टर भी, ये वाला बुक भी आपका यहाँ पे खत्म हो जाता है। और कल आपका Exam है, तो ऑल the best आप सभी स्टूडेंट्स को। कैसा एक्सपीरियंस रहा मेरे साथ पढ़ने का, ठीक है, MHI-04 का, आप अपना साझा कर सकते हैं।
और जो भी स्टूडेंट्स अगर ये वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि MHI-04 के लिए दो वीडियो पहले से ही The e nub पर डली हुई है, जिसके अंदर में एक हैगा लास्ट फाइव ईयर का क्वेश्चन पेपर का और एक हैगा ऑल चैप्टर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का। तो इन दोनों वीडियो को देखोगे तो वो ज़्यादा आपके लिए हेल्प करने वाला है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऑल द बेस्ट, फटाफट जाइए अपना देखिए, अपना तैयारी अच्छे से कर लीजिए और बाय बाय, टेक केयर। अच्छे से अपना ध्यान दीजिएगा और अच्छे से अपना पेपर करके आइएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि एक्सपीरियंस कैसा रहा मेरे साथ पढ़ने का। Bye bye, take care, all the best.